करनल अजी जी अब आपसे सवाल प्याज को लेकर होगा प्याज में हमने नियू अराइवल्स भी देखी है प्याज की फसलें खराब होती भी भी देखी है और इंपोर्ट भी होते वे देखा है ऐसे में आपको क्या लगता है जिस हसाब से अभी मंडियों में प्याज की कीमतों पर दबाव बनता नज़र आ रहे है तो क्या प्याज में आगे कुछ तेजी की संभावना बंती नज़र आ सकती है या फिर प्याज का बजार यूही नर्वी में सिमिट के रह जाएगा? और लगबग बतीस सो पेंटीस सो और चारे जार प्रतिक इंतल के भाव भी देखे गए उसके बाद हाकोयादों का फिर हमने लगातार का कि ये तेजी बन चुकी है इसके बाद मुनाफ़ा वसुल करें और उसके बाद लगातार ये प्याज वे अंदर कमजोरी बन सकती है तो जैसे दिन आगे चलते चलेंगे प्याज के अंदर कितीमतों में घट होती है बढ़ती चले जाएगी तो इसमें कप्याज के उपर आप दाव लगाना उसके अंदर अधिक समय पर रुखना या बड़ा स्टॉक में रखना ये शायद मुनाफ़ा साधा ना रहे एक और एहम बात ये सभी जानकारियां हम फाइनेशल एस्ट्रोजी और फर्णमेंटल अनेलिसिस के अदाथ पर दे रहे हैं पुनाफ़ा नुकसान आपको स्विम को देखना है आप आपको स्विम का धन करना है ये विशेज बात है ये शायद लेजी जी तो यानि कि प्याज की कीमतों में अभी और तेजी की संभावया नहीं है करने लेजेज की तरफ से प्याज किसानों का यही स्तला रहेगी कि ओपरी स्विम कर दें क्योंकि आगे अभी प्याज की कीमतों में और नर्वी गेहरा सकती है तो नुकसान उठाने से अच्छा है आपको जो ओपरी स्थ दिख मि मिल रहा है उपरी स्थर पर अपनी प्याच को अभी निकाल दें विक्वाली कर दें उसी में ही भलाई है